एक आदमी ने अपनी कजन के साथ शादी की और उसके तुरन बाद उसकी डेथ हो जाती है हमारे मेन कारेक्टर को लगता है कि उस कजन ने उसे मार डाला पर बाद में उसे उसे प्यार हो गया अब एक्चुल में हुआ क्या था यह हम मुवी में जानेंगे हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको माई कजन रेचर यह 2017 की एक मिस्ट्री रोमैंस मुवी एक्स्प्रीन करने वालो हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बिना किसी दरीगे एक्स्प्रीनिशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा में कैरेक्टर जिसका नाम है फिलिप यह हमें स्टोरी सुना रहा है फिलिप जब बहुत छोटा था तब ही उसके मदर और फादर गुजर गए थे उसका एक कजन था जिसका नाम था एम्रोस एम्रोस ने उसे छोटे से बड़ा किया था वो उसके लिए फादर की तरह था फिलिप फी सिटी में गया अपनी एजुकेशन कम्पलीट की पर उसे सिटी में रहना अच्छा नहीं लगता था तो एम्रोस के बाद वो वापस आ गया थोड़े दिनों में एम्रोस की तबियत बहुत ही खराब हो गई थी उसका इलाज करने के लिए एक सिटी में वो चला जाता है अब कुछ दिन गुजर चुके थे और फिलिप को एम्रोस का लेटर मिला इस लेटर में लिखा था कि अब उसकी तबियत अच्छी है एम्रोस की और एक कजन थी जिसका नाम था रेचल रेचल एक वीडो थी उसी के साथ वो रह रहा था ये लेटर जब फिलिप ने अपने लॉयर को सुनाया तो लॉयर बहुत ही इंट्रीक्ट हो गया तो गहता है एम्रोस को कभी भी लड़कियों में इंट्रेस नहीं था ये फर्स टाइम उसने किसी लड़की के बारे में बात किया इसी लॉयर के एक बेटी भी है जिसका नाम में लुईस लुईस एक्चुन में फिलिप को बहुत लाइक करती है तो फिलिप को इसके बारे में पता ही नहीं है इसके बाद और एक लेटर आया जिसमें लिखा था कि अब मैं रेचल से शादी करने वाला हूँ इसके बारे में पता चलने के बाद लुईस फिलिप से गहती है तुमें भी अब सेटल होना चाहिए शादी करकर तुम भी खुश रह सकते हो हमेशा की तरफ फिलिप इस बात को इग्नोर कर देता है कुछ दिन गुजर गए और फिलिप को और एक लेटर मिला इसमें अमरोस ने लिखा था मेरी तबियत बहुत खराब है मैं लेटर लिख पा रहा हूँ क्योंकि रेचल यहां नहीं है वो हमेशा मुझे पर नजर रखती है इस लेटर से ओ बता रहा था कि रेचल उसे मारना जाती है इस लेटर से ओ फिलिप को बुलाता है फिलिप भी जल्दी से निकल जाता है वहाँ पोचने पर एमरोस के और एक लोई रेणाल्डी से उसे पता चला कि एमरोस की डेथ हो चुकी है फिलिप इस पर बहुत ज़ादा गुसा हो गया उसे लगता है कि रेचल ने उसे मारा पर एमरोस को ब्रेण टूमर था अपने लास्ट के दिनों में और कुछ भी बोलता था फिलिप ने रेचल के बारे में पूछा तो रेचल यहाँ से चली जा चुकी थी रेणार्डी ने फिलिप को डेथ सर्टिफिकेट दिखा है जिस पर साफ साफ लिखा था कि एमरोस की डेथ ब्रेंट उमर की वज़े सुई थी फिलिप इस बात पर बिलीव नहीं करता उसे अब भी लगता है कि रेचल ने उसके कजन को मार डाला फिलिप फिर घर आया अपने लॉयर से बात करता है उसने एमरोस की विल देखी जिसमें लिखा था कि सारी प्रॉपर्टी फिलिप को मिलेगी इसमें रेचल के बारे में कुछ भी लिखा नहीं है फिलिप कहता है कि रेचल ने उसे मारा लॉयर कहता है रेचल का उसे मारने के पीछे कोई भी मोटिव नहीं है सारी प्रॉपर्टी तो तुम्हें मिल गई है इस विल में और एक शर्थी कि फिलिप जब 25 अर्सका होगा तब उसे सारी विल मिलेगी तब तक इस पर उनका लॉयर नजर रखेगा इसका नाम है निक एक दिन फिलिप को रेचल से लेटर मिला वो यहाँ आना चाहती थी फिलिप इस बात से बहुत ही डिस्टब हो जाता है वो नर्वस था तो उसके पास लुईस आई हुई थी फिलिप डिसाइड करता है कि रेचल के लिए तो बहुत ही घटियासा रूम देगा लुईस फिलिप को सपोर्ट करने के लिए साहरा देने के लिए यही रुकने के लिए रेडी थी पर फिलिप उसे जोर से मना कर देता है फिलिप को बाद में अपनी गल्ती रेलाइस हुए उसे सौरी भी कहता है वो थोड़ी देर में घर से बाहर चला गया था और रात में वापस आया तो उसका सर्वंट उसे कहता है कि रेचल अल्रेडी अपने रूम में है रेचल ने अपने खुद के लिए अच्छा सा रूम ले लिया था फिलिप उसे डिनर के लिए लेट करवाने वाला था पर रेचल डिनर करती ही नहीं थोड़ी देर में रेचल ने फिलिप को मैसेज दिया कि अगर उसे मिलना चाहता है तो आकर मिल सकता है रेचल फिलिप को देखकर बहुत ही सप्राइस थी क्योंकि फिलिप और Ambrose ये बहुत से सेम दिखते थे फिलिप ने भी रेचल को जैसे imagine किया था वो वेसी नहीं थी वो बहुत ही beautiful है तो उसे कुछ भी बोलता नहीं रेचल फिलिप को nervous देखकर कहती है अगर तुम जाहो तो smoke कर सकते हो रेचल ने कहा कि Ambrose ने मुझे इस room के बार में story बताई थी ये actual में तुमारे end का था तुमारी end एक curate के pair में पढ़ गई थी जब उसका pair success नहीं हो पाया तो बहुत सालों तक उसने कोई भी शादी नहीं की जब वो old हो गए तो फिर से और एक curate के प्यार में पढ़ गई जिस दिन उसकी शादी होई थी उसी राज शौक से उसकी death हो गई थी ये story रेचल ने अभी-भी बनाई तो इस बात पर ये दोनों बहुत अस्ते है रेचल की personality बहुत ही likeable थी वो अगली दिन अपने horse वर बाहर निकलती है अमरोज जो भी चीजे करता था जो भी चीजों से अच्छी लगती थी ये सब वो try करना चाती थी फिलिप भी उसके साथ आया ये दोनों साथ गुमते है साथ चर्च में जाते है तो सारे लोग इने घूर रहे थे फिलिप ने अमने सब फ्रेंड्स वेगरा को बुलाया और जब ये डिनर करते है तो रेचल सब से घुल मिल जाती है सबको बहुत पसंद आई थी डिनर के बाद रेचल ने फिलिप से कहा तुम्हें लुईस से शादी करनी चाहिए जिस तरीके से ओ तुम्हें देखती है उसे साफ साफ पता चलता है कि ओ तुम्हें बहुत लाइक करती है फिलिप कहता है कि मुझे उस सब के बारे में कुछ भी पता नहीं पर मुझे पता है मुझे तुमें देखना बहुत अच्छा लगता है रेचल यहाँ से जाना जाती थी तो फिलिप कहता है कि यही रुख जाओ रेचल का ब्लान था कि अलग सिटी में जाएगी वहाँ पर लोग को इटालियन लाइग्वेज की लेसन देगी फिलिप उसे कहता है कि एक वीडियो के लिए लाइफ बहुत ही डिफिकल्ट होती है तुम यहाँ रह सकती हो इस बात से रेचल बहुत ही हर्ट हो गई वो मानने निवाली थी तो इसके बात फिलिप अपने लॉयर के पास गया उसे कहिकर रेचल को बहुत सारे पैसे दे देता है यहाँ से जाते वक्त लुईस से उसकी बात हुई फिलिप कहता है तुम उस दिन बहुत ही अफसेट थी लुईस कहती है तुमने नोटिस किया तुम तो सिर्फ रेचल में ही गायब थे सबने बात नोटिस की थी कि रेचल तुम्हें मैनूबलेट कर रही है फिलिप इस बात को इग्नोर कर देता है वो जब घर पर आया तो रेचल को उसने जो भी पैसे दिये थे इसी रीसिप्ट उसने उसे दिखाई रेचल इस बात पर गुसा हो जाती है इस तरीके से उसे कोई भी पैसो की ज़रुवत नहीं थी वो कहती कि अगर इसके बारे में किसी को पता चला तो लोग क्या समझेंगे रात में फिलिप फिर से रेचल से मिलने के लिए आया तो रो रही थी फिलिप उसे समझाता है कि अगर एम्परोज जिन्दा होता तो यह सारी चीज़े तुमारी होती यह पैसे रहने के लिए उसे कन्वींस कर देता है रेचल कहती है कि मैं एक्सेप्ट करती हूँ पर यहाँ से चली जाओंगी फिलिप कहता है तुमारा यहाँ रहना मुझे बहुत अच्छा लगता है उसने रेचल को कन्वींस कर दिया कि वह यही रहे इसके बाद फिर रेचल ने घर में बहुत सारे चेंजिस किये थे पास पास जो भी लोग रहते थे अगर उन्हें कोई भी बिमारी हुई तो रेचल उन्हें हेल्प करती थी एक दिन एम्रोस से फिलिप को जो भी लेटर मिला था यह लेटर उसने रेचल को दीखाया रेचल कहती है तुम शायद मुझे हेट करते थे फिलिप कहता है कि जब मैं तुमसे मिला तब मुझे पता चला कि वो सब को जूट था फिलिप कहता है कि अब मैं तुमें जानता हूँ तुम ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती है उसने लेटर जला दिया यह अब डिसाइड करते है कि एम्रोस के कपड़े वेगरा इस सारे लोगों को बाट देंगे यह सारी चीज़े देखते देखते रेचल एमोशनल हो गही थी तो फिलिप ने उसे सारा दिया अब इसके बाद क्रिस्मस का टाइम आ चुका था फिलिप रेचल के लिए एक ठ्री बनवाता है वो अपनी फैमिली ट्रेजरर के पास गया उसकी मदर ने अपने वेडिंग में जो नेगलेस पहना था उसे लेकर आता है ट्रेजरर उसे कहता है कि अब तक तुम 25 येर्स के नहीं हो तुम्हें ओफिशली ये सब नहीं मिला है फिलिप माना नहीं और ये लेकर गया रात में उसने रेचल को गिफ्ट किया रेचल को भी बहुत पसंद आया इसके बाद ये तुनों करीब आकर एक दूसरी को किस कर लेते है इनके यहाँ पर आज पार्टी थी फिलिप ने रेचल के लिए जो ट्री बनवाय था ये देखकर रेचल को बहुत अच्छा लगा पार्टी में सारे लोगों ने बहुत एंज्रॉय किया पार्टी में नीक देखता है रेचल के पास फिलिप की मदर का नेकलेस है उसने फिलिप से बात की कहा कि तुम अब तक 25 एयर्स के नहीं हो तुमें नेकलेस रेचल को नहीं दे सकते नीक ने रेचल के अकाउंट्स भी देखे थे जो भी पैसे फिलिप ने रेचल को दिये थे इसमें से बहुत सारे पैसे रेचल ने खर्च कर दिया बाकी पैसे कंट्री के बाहर भी बेज़े है फिलिप कहता है कि रेचल बहुत ही जेनरस है उसने घर में बहुत सारे चेंजेस किये वो लोगों को हेल्प करती है शायद इसी वज़े से सारे पैसे खर्श हो गए उसके आकाउंट में और कुछ पैसे डाल दो निक्या था कि मैंने रेचल के बारे में और भी इनफॉर्मेशन निकाली उसके फर्स्ट हजबन की डेथ एक फाइट में हुई थी एक और आदमी था जो रेचल को लाइक करता था उन दोनों में ही फाइट हुई थी फिलिप को इस सारी बातों पर बिलिव नहीं होता रेचल को थोड़ी दिर में पता चला कि इस नेगलेश की वज़े से इन दोनों में फाइट हो रही है तो वो जाकर इस नेगलेश निक को दे देती है फिलिप बहुत ही अपसेट हो गया वो कहता है कि अगर एमरोज जिन्दा होता तो वेसे भी यह सब सारी चीज़े तुमारी होती उसे तुमारे लिए विल लिखनी चाहिए थी रेचल कहती कि एक्च्छल में उसने एक विल लिखी थी पर कभी भी उस पर साइन नहीं किया फिलिप कहता है कि ऐसा क्यों विल देखी जो Amoros की handwriting में थी उसने फिर decide कर लिया कि रेचल ये सब deserve करती है तो सारी property उसे दे देगा lawyer भी intelligent था उसने लिखा कि रेचल ने अगर फिल से शादी की तो सारी property फिलिप को मिल जाएगी फिलिप को बता था कि रेचल अब तीसरी शादी नहीं करेगी ये will उसने create कर ली एक दिन रेचल से मिलने के लिए उसके पास रेचल रेचल और रेचल एक दूसरे के बहुत अच्छे friend थे ये बहुत सारी बाते करते एक साथ time spend करते ये सब बाते फिलिप को अच्छी नहीं ल वायर के पास गया अपनी family की सारी जोलरी उसने ले ली रात में वो एक रोमियो की तरह खिरकी से चड़कर रेचल के पास बोश्चता है सारी जोलरी उसने वसे दे दीता है कि अब में 20 एस का हो चुका हूँ बने हाथों से अपनी मदर का नेकलेस उसे पहना है उसने का कि अ अपने लॉयर के बास गई हुई थी फिलिप उसका बहुत वेट करता है वापस आने के बाद रेचल गहती है कि इस फिल्म में लिखा क्या है मुझे समझ मिने आ रहा था इसी को जानने के लिए में गई हुई थी फिलिप फिर उसे जल्दे जल्दे फुलो के गार्डन में ले उसकी बेटी लुईस आए हुए थे यही डिनर पर फिलिप अनाउंस करता है कि वो रेचल से शादी करेगा इस बात से रेचल गुस्ता होगी रेचल फिर से अब तीसरी शादी नहीं करना चाहती थी उसने पूरी तरीके से फिलिप का प्रपोजल ठुकरा दिया नेक्सिन म और वैसे भी वो रेचल से प्यार करता है वो फिर से उसे शादी के लिए पूछेगा लुईस कहती है कि जब तुमने विल बनाई नहीं थी तो तुमारे साथ थी है जब उसे सारी प्रॉपर्ट्य वेगरा मिल गी तो अब तुमारे साथ वो शादी नहीं करना चाहती है इस सब की वज़े से फिलिप की तबियत और वी जादा खराब हो गई एसी हालत में रेचल उसका बहुत खैल रखती है बहुत दिनों तब वो अनकॉंशेस था और थोड़ी दिनों बाद वो फिर से ठीक हो गया एक दिन फिलिप जब एम्ब्रोस की बुक्स देख रहा था तो एक बुक में लिखा था रेचल मुझे मारना चाहती है इसके बाद फिलिप फिर से रेचल पर शक करने लग गया एक दिन वो उसका पीछा करता है तो रेचल जाकर रेनार्डी से मिल रही थी इस बात को लेकर उसने उसे कंफरंट किया रेचल कहती कि वो सिर्फ मेरा एक दो प्रोटेक्टर वो यहां इस घर में रह सकता है इस बात पर फिलिप बहुत जादा कुस्सा हो गया उसने उसका गला पकड़ लिया था रेचल इस बात पर रोने लगके वो कहती है यही सारी चीज़े एमरोस के साथ भी हुई थी यह फिर से नहीं जहर सकती हमेशा सारे आद फिलिप ने पड़ी इसमें लिखा है कि रेचल मुझे पॉईजन देखकर मार रही है जो टी मुझे उपिलाती है उसकी टी में पॉईजन है फिलिप जो भी शक रेचल पर करता था यह सारा कंफरम हो क्या यह सब बात वो लुईस को बता कर उसकी हेल्प लेता है एक दिन ल लेटर मिला जो रेचल को बुला रहा था कि वो भी उसके साथ आकर इडली में रहे रेचल ने उसे अंसर दिया था कि वो फिलिप को इस तरीके से चोड़कर नहीं जा सकती इसमें रेचल और दोनों एक्चल में सिर्फ फ्रेंड्स थे यह पता चलने का बात फिलिप को करते रेचल के पास आ रहा था पर उसने देखा कि एक क्लीफ से नीचे गिर कर रेचल की डेथ हो शुकी है ये क्लीफ इतनी स्ट्रॉंग नहीं थी एक बार फिलिप भी यहां से नीचे गिर कर मरने वाला था रेचल को इसके बारे में पता नहीं था तो इसी वज़े से उसकी पार टाइम गुजर चुका है हम देखते हैं फिलिप और लुईस ने शादी कर लिया इनके दो बच्चे भी है ये दोनों एक साथ बहुत खुश थे फिलिप ने रेचल के साथ जिस तरीके से बहेव किया इसको लेकर आज भी उपश्टाता है वो वंडर करता है क्यों जिस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोडवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एक नमगी के साथ तब तक के लिए थैंक्यों और आप अपने आपका खैल रखिया है